जाहिए दोस्तों स्वागे थाप सभी का हमारी यूट्यूब चनल इलैने द्रगेश में आज हम लोग परियावण के तीन महत्वपूर्ड जो सिच्छा सांस्त्र हैं खासकर क्योंकि सिच्छा सांस्त्र कैसा महत्तपूर्ड टॉपिक होता है अगर आपने सीटेट की परिष् देखें आपका तो गड़े से च्छां तीसरा हिंदे से च्छां यह तीनों प्रमुक्स पेपर के आधार पर आपके लिए बनाए गए जहां पर एक मात रुद्देश्य की आपको सेलक्षन के नजदिक लेकर चलना तो जो भी शाती इलनी पर दुर्गेश पर जुड़े है इस वीडियो को अंतर तक देखेंगे और इस सभी प्रश्णों की एक बिस्त्रित बिधिवत ब्याक्षा की जाएगी प्रहें लोग पूछते हैं सर आप जल्दे से प्रश्णों को करा दिजे अगर आप सीटेट में सेलक्षन चाहते हैं आप चाहते हैं सीटेट को अच्छ प्रश्ण सास्तर को पढ़ेंगे और उसकी ब्याक्षा की तरह ताकि परिच्छा में आपके प्रश्णों आएं तो आप उहां से एक भी गलती ना करने पर चलिए बिना देरी की अब अपने क्लास के शुरुआत करते हैं तो जो जो इस वीडियो को देख रहे हैं वे आराम ये अपस में निकरती रूप से संबंदित है वानिकौन से ऐसा सब्समू है जो आपस में निकरती रूप से संबंदित है जो साती लाइफ देख रहे हैं सबी फड़ा फट जबाग दे देंग लिए चलिए मैं यहाँ पर आपको बताऊं मच्छर लंग्व लह और गुड़ होता है यह ऐरन की कोमी के लिए दिया जाता है यहाँ पर एक तो असपष्ठ है यहाँ पर सब्द जो heat इसका सम्भण नहीं है यहाँ अब यहाँ दिया है पो पुच्छा पुच्छा प्रेस्णिक यहाँ से मालेरिया होता है एनंमिया रक्ट अल्पता जो होता है अगर आपने इंसियाटी सीरीज पढ़ी होगी तिया प्रशन आपको इंसियाटी मिला होगा और वह किसे लोहे से पूरी हो जा सकती है मतलब यहाँ पर जो प्रशन दिया गया है उसका विकल्प यहाँ पर ए राइट एंस्वर है इसका सही तो आपको समझ मैं कैसे मच्छर से मलेरिया का संबंद है और एनिमिया का लो एस प्रकार यहाँ पर डैस होना चीए था कामा के जगह ठीक है और यहाँ पर कामा होना चीए था मैं आगे बढ़ रहा हूं अगले प्रशन की तरफ जो साथ ही जुड़े हुए है वह कमेंड कर कि पहले से जेग मच्छली को पहले से अबले लेकिन कमरे के ताप्मां पर ठंड़ेगी के पानी से भरे अक्यूरिये में डाला जाता है तो वह मर जाती है ऐसा इसलिए होता है यई कि मचली घर में prosecutor coming free करें करें आपने वह बीडियो को लाज跟大家 करने बाद सभिसे से पहले इस वीडियो को शेयर जरू कर दीजेगा ताकि यह वीडियो सभी लोगों के पास पहुंच सके सभी फटाफट वीडियो को शेयर करें इतक आप लोगों ने लाइक नहीं किया है तो पहला काम वीडियो को लाइक करिएगा दूसरा काम आप इस वीडियो को शेयर अब आते बी की तरफ ऑक्सिजन रहे देखे जब पानी को उबाल दिया जाता है फिर भी पानी की मात्रा रहती इसलिए यहां पर यह कहना गलत है कि मजहीं की वजशें मर जाएगी यह बहुत हो गया फिर मचली दोाना पीने योग नहीं पानी पीती नहीं बलकिन गल्फड़ से क्या होता है और ऑक्षिजन को खीच लिया जाता है तो यहां पर क्या होगा यह भी गलत यहां पर जो बचा वो उत्तर होगा वह आपका चौथार था डी वाले सही है डी कैसे सही है देखिए उबालने से पानी का जो खनीज होता है वह नस्ट हो जाता है और जब खनीज होत प्रश्ण को मिला होगा या अपने घर बैटके नोट्स मंगाया होगा तो आपको यह प्रश्ण आपको मिला होगा ठीक है एक बात याद रखेगा कि अभी तक आपने वीडियो को शेर नहीं के तो पहला काम आप सेर करके हैं और लाइक करके हैं ठीक कितनी मेहनत आप कर दीजे कि आप से इच्छक बनने जारे से कितनी मदद करिएगा ठीक ताकि हम और मेहनत से आपको पढ़ाएं और अच्छे प्रश्णों के इस रिजी लेकर आए और अच्छी तरह से ब्याक्या करें आपको सेर करने में पैसे नहीं लगेंगे मैं आगे अगला पश्ण से आपको दिखाई दे रहोगा डिस्प्ले पर देख पा रहे होंगे आप अगला पश्ण के कह रहा है कि निम्रिकित में से कौन सा चांट की सता की बिसेस्ताओं के बारे में सबसे अच्छा वरण करता है अगर आपने NCRT का च्छा पाच पड़ी होगी NCRT क्लास्टिक्स तकी पड़ी होगी या आपने हमारा नोर्स पड़ा होगा उसमें चैप्टर था सुनीता विलियम्स का साधा पयाद होगा क्योंकि इसलिए मैं बार बार क्याता हूं इसमें क्या इसका उत्तर होगा सबी लोग फड़ाफ़ट कमेंड करें गलत या सही प्रश्नका पताइए क्या होगा चलिए मुझे नहीं लग रहा है कि आप वीडियो को लाइक करेंगे अप लोग जितने लुग बीडियो को लाइक हो सेर के भगवान करें सीटे ठीना क्वालिफाइए करें बलकिन जल्दी से साह का धब क्वनें क्योंकि वह लगातार मेहनत करते हैं और हमारी बात को रखते हैं चलिए एक एक करके हम आप पहल करते हैं यह क्लासेज प्रदिन साथ बज़े होती है पीम पे देखें हवा नहीं गुरुत तो नहीं समतल नहीं देखें हवा तो नहीं है समतल भी नहीं है देखें चांद पर दाग होता है कुछ लोग कहते हैं चांद पर दाग लेकिन चांद पर दाग नहीं होता चांद पर क्या होता है कि उसमें धेड़ सारे खड़े होते है उच्छे पहाड़ तो हवा वहापे नहीं इसलिए भी विकल्ब गलत हो गया फिर कहा रहा है पानी नहीं यह सही बात चांट पर पानी नहीं है गरे घड़े हैं उच्छे पहाड़ जैसा कि मैंने उपर बताया इसलिए इसका उत्तर क्या होगा तीसरा इसका राइट एंसर ह हवा नहीं गुर्थ नहीं पानी नहीं ठीक गुर्थ वहाँ पर है इसलिए प्रिशने का उत्तर सीसका राइट एंसर होगा बने जितने लोगों ने प्रिशन का जवाब शी सी बताया है उन सभी के जवाब पूरी तर से हैं अगर आपके मन में कोई डाउट हो अच्छा जि क्योंकि अपलोग पढ़े लिखे अध्यापक हैं और मुझे पता है ध्यापक के एक अच्छे विचार उते हैं अच्छे जगाश जाएंगे हम चांद का एक एक हिस्सा क्यूं देख पाते हैं सब लोग करिएगा कमेंड करके जरूर जवाब दीजिएगा मैं आगे बढ़ रह रहें तो वीडियो को अंधे तक बने रहेगा और आराम से पढ़िएगा अगर कोई लाइक कर देख उसके लिए आपके लिए नहीं है आप लोग परसान नहीं हो जैसा करेगा वह आशा भरेगा आप तो जानते हैं ये लाफ नेशार प्रकित का तो आरती ये कोश्टर पर एक बीमारी की रोगठाम से समंदित कुछ साधानिया लिखती है आरती कोई सिच्छारती है वह पोश्टर पर एक बीमारी की रोगठाम समंदित कुछ साधानिया पढ़ती है जैसे उसमें क्या क्या पढ़ती है अपने आसपास पानी को जमान होने दे पानी के बरतनों कुलरों टंकियों को साफ रखें यदि कुछ जगों पर पानी कट्था हो जाए तो तेल का छड़काओ करें स्वयम बचाओ के लिए जाली का प्रियोंग करें इस पोस्टर को देश क्या है यह अभी आपके एंसी आटी में है और हमारे नोट्स में भी यह था और अगर आपने पेट कलास में भी पड़ा होगा उन दोनों जगए लेक्चे में आपको मिला होगा तो जरब फड़ाफट कमेंड करें अब बताईए क्या मतलब अपने आपने आसपास पानी ने जमाओ दे ऐसा आमको बच दर्टिया नामसे दिये नहीं होग यहांगर नहीं होगा घ्ला जने उपानी qwaku सो होता है जैक्षें बारी नहीं यह इसके भार दानी नहीं होगा मस्तिष जो होता है मच्छरों से फैलने वाली बिमारी गों यजा पानी मस्तिष जो और से बचाहू के लिए पानी में बरतर में प्रेंदे बावन पर लग कर investigator क हैं इसलिए इसका उत्तर क्या होगा ऐसे प्राइय लोग गलतियां करते हैं तो भाईया गलती मत करिएगा यहां पर परिक्षाल में गलती मत करिएगा एक एक पॉइंट एक नंबर की वैलू होती है ठीक है मैं आगे बढ़ रहा हूं बिना समय कवाई हमें आगे बढ़ना आगे बाद बिद्यार्थियों को रण थंब और राष्ट्युद्धान ले जाता है यह भी इंसे इंसे इंट में मैं आपको पहले बताया हूं अगर आपने यह नोट्स पढ़ी होगी मेरी इलनी बिद्रगेश की चाहिए आप ऑनलाइन मंगा कर चाहिए घर बैठके तो य यह लाइन पूरा मिल गया होगा और यह लाइन आपको हुबहु मिला होगा रड थंबो राष्ट्युद्यान यह पूरा हुबहु लाइन इंसेटी में दिया गया है आपने अगर हमारी क्लास पढ़ी होगी और और ओनलिंग क्लास के लिए आप लोग 630 634 367 पर घर बैठक करना अब बताइए आपका क्या जवाब है जो लोग लाइब देख रहे हैं अगर आप यहां पर गलती करते तो भाईया मुझे नहीं लगता कि आप सीटेट के अच्छे दावकेदारों में शेक हैं अब बताईए प्रकित के सम्मान सम्मान के लिए थंबार तो नहीं ले ज सदिया होगा फिट क्लास में फिर पैरेवन सच्छन के लिए कॉसलों का विकादी कॉसल बच्चों को विकास कराना नहीं है बाहरी भ्रमण के दोस्तों के साथ मजा लेना अब यहां पर आपको मुझे दो लगता है सी और बी में क्या होगा तो यह बास सही है कि कच्छी सब्सक्राइब करें सब्सक्राइब करें उसके बाद सभी को शेयर कर दें कि आगे बढ़ना अगले प्रश्ण की तरफ कि अगला प्रश्ण है आपको सहाथ दिख रहा होगा कि कच्छा में पोस्ण प्रक्रण का परिच्चे अधिक प्रभावी तरीके से देने के लिए एक सिच्छक को क्या करना चाहिए जैसे माली जिए कि आप एक सिच्छक है तो चली यहां पर द्यास से मेरी बात को समझने का प्रियाज करिएगा कच्छा में पोस्ण प्रक्रण पढ़ाने के लिए जैसे अगर आपको पढ़ाना है कि मानों के दातों का प्रतिरूप अब अधे दार देखने से आप क्या पोस्ण पढ़ा पाएंगे हो सकता है पढ़ा ले विद्यारतियों को अपने टिफिन बाक्स खोलने और उनकी समागरी को देखने के लिए कहना चाहिए बाद में सिच्छक को ब्याख्या करने चाहिए फिर पोस्ण तत्तों से भरपूर विभिन भोजन के उदारन देने चाहिए स्यामपट पर पाचंद चित्र का बनाना चाहिए अगर आपने मेरी क्लास बेड क्लास मे पढ़ा होगा तो मैंने वहां पर NCRT की ब्याक्ष्या करते हुए पढ़ा था और यह भी NCRT में कहनके सर्य आप तो क्यों कोई इंट्रेवियू दिया तो भी हो जानता होगा कि इंट्रवू में प्राइप प्रत्षा जाता है वह भें बताऊं कैसे पर प्रत्षण आपके पुछा जाता है थोड़ा सा अगर आपको पोसन पढ़ाना थे पासर नहीं पढ़ाएंगे ठीक है बच्चों का Давira नहीं है अब यहां से देखते है अब निया पर चोफिन कौने में नाकूर करोंग機 उनके समय-प्रप देखने के का गे उसकी भाणा करेंगे जैसे माली कलशन मेरे बहुत सारे लोगा जैसे हमारे कच्छा में हैं राम है श्याम है शोनी है मोनी हैं माली ये क्लास में सब बच्चे हैं अब बच्चे हैं इन लोग उसका अगर टीफिन ले करा हैं तो हो सकता है राम क्या लाया हो ये रोटी सबजी लाया हो ये पराठा लाया हो ये ब्रेड लाया हो और ये चॉकलेट लाया हो तो ये सारे बच्चे जो अपने टीफिन को लेंगे अब हम बताएंगे अच्छा कौन क्या लाया है तो इससे क्या होगा हम बच्चों से उनके टिफिन बॉक्स खोलने के लिए कहेंगे सबसे पहले बच्चों के अंदर होगा एक मेल मिलाप की भावना होगा उने एक टाकाव पर इच्या लग होगा दूसरी बात अब बच्चों की अभीवख्त की सुझता हो नी चाहिए कम नीचि die जब बच्चों से फ्रैंड्ले हो के तो उनकी अभीवऄ्त की जो चुझता आब वह बाहर आएगी ठीक काय था और पास जुड़द पाएंगे के सरस्याही से तो फिर जैसे इस सब को चलने के लिए कुछ ने कुछ चाहिए गाड़ी कैसे चलती है पेट्रोल से तेल से वैसे हमको चलने के लिए भोजन जुरुत पड़ती है और भोजन से मिलता है पोसण मिलता है इस बात को समझाने के लिए इस तत्यों को हमें पढ़ात के अगला प्रस्ण आपके बीच है बहुत ही अगले दार प्रस्ण के मैंwarmसे पैसे प्रस्ण को मज़ेदार क्यों कहता हूं यह प्रस्ण थोड़ा सा बढह है तो हे चलिए यहांपर और स्वारी और चली यह आप प्रश्ण को द्यान से पढ़ी जये जहां सिर्पन करने यह आप प्रश्ण को सफ्ळूल करना इंगक खोजवीन करना एउन एक्सप्लोस व viral करना एफ्ष्प्लें बिस्तार डेना एलो ब्रैट और य्षुर यह बिज्ञान और प्रभावी सिच्छन से जुड़े पांच महत्पुन एश हैं अंकुलन के लिए अवस्थेक पस्तिति हैं अंकुलन क्या है यह अगर आपने नोट्स को अच्छे से मेरा पढ़ा होगा और अगर आपको मिल जाएगा तो आपने हां पर देखा होगा कि अभ पस्तितियों की से जुड़े व्यावारी अनुभाव को बच्चों के बीच उपलब दिकर आते समय एक बिज्ञान से चिका निमनिखित गजविदियां करने के लिए कहती हैं तो पांच मिनट कह रहे हैं तो ध्यान इसको पढ़ लीजिए मैं आगे पढ़ाने जा रहा हूं समझ मा गया सबी को चली यहां पर द्यान से दिखिएगा अब यहां पर क्या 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 कहती हैं सिच्च का पहले कहती हैं कि बीजों को रात भर पानी में रखें उन्हें सूती और गीले कप्ड़े में रखें ठिक फिर आगे दो दिन बाद बीजों का अलोकन करें अब पता बात कह रहा है तो उसमें 3 ES कौन-कौन है और कौन-कौन नहीं है सभी लोग फटाफट're comment करेंगे और कमिंड करेंगे जब आभ देंगे जो लोक इस वीडियो को लाइच देख रहे हैं वे सभी लोग फटाफट're comment करके जब आप देंगे कि मेरा उद्देश आपका सेलेक्शन दिलाना है और मैं यह चाहूंगा आप सेलेक्शन के लिए पढ़े अंकुरन के लिए आवस्तितियां इस अंकलपना को बेहवारिक अनुभाव से बच्चों को उपलवद कराते समय अगर आप विज्ञान के सिचका है चाहे उन्हें क्या करेंगे सबसे पहला काम क्या करेंगे जो लोग लाइब देख रहें बताइए शामिल करेंगे इंग्यक करेंगे उन्हें क्या करेंगे क्या करेंगे बच्चों को सामिल करने का काम करेंगे बच्चे एक साथ जुड़े जाएंगे फिर जुड़ेने के बाद फिरम क्या करेंगे उनको कहेंगे एक्स्प्लोर करेंगे इसके बाद क्या करेंगे एक्स्प्लोर करेंगे क्या करेंगे को फोज्बीन करने के लिए किए कंगे क्या कि आपको खोज्बीन करना क्या चो बीड़ करना है चली देखिए घास जो डिहें गनेद लोग काँई कि सब एदूर घ्रैन्यटें के सर बीच को डाल दो फिर उपर आ जाता है अच्छे बताओ अगर रात में रखेंगे तो क्या होगा तो बच्चे के सर रात में अगर कपड़े में रख देंगे सर पापा सुबद चना खाते चना तो अंकुरित हो जाता है मान बच्चे का करेंगे खोजबीन करेंगे और जब खोजबीन करेंगे तो उसे पूछेंगे कैसे हो गा भ़ो बच्चे बताएंगे अब अब यहांपर क्या होग infect कुर्ण प्रे 않았ती लीचा्वर्ट बिस्तार करना मुल्यांकन करना कर आप यहांपर देखें कि अब वहांपर बीजों को रात भर पानी में रख रही है तो जो बीज को पानी में राद भर के लिए रखेंगी तो यहाँ पर क्या है यहाँ पर वो ब्याख्या करेंगी फिर यहाँ पर क्या करेंगी बीज को रखेंगी फिर दो दिन बाद यहाँ पर करेंगी यहाँ उन्होंने क्या किया देखें यह दोनों काम उन्हों अभी तक नहीं किया वह डाइट कहती हैं कि बीजों को राद बर पानी में रखे और सूती कपड़ों में शोने दे मतलब यह वहाँ पर यह कह रही हैं कि explain कर रहे हैं कि एक काम करो अगर हम लोग रात बर पानी में रखेंगे सूती कपड़े में रखेंगे तो क्या होगा फिर क्या होगा दो दिन बाद भी जो का अलोकन करें उसके परिवतनी काट करें माने उसको विस्तार देंगी ब्याक्खा करेंगी इलबरेट करेंगे फिर इवैलूट करेंगे फिर उसका मुल्यांकन करेंगे मुल्यांकन करना मने इसके पुस्तकों पर दिया elaborate माने मुल्यांकन करना तो यहां पर मुल्यांकन करने की बात कई गई है तो यहां पर यह दोनों बाते नहीं कई गई है बाकित तीन बात यह कई गई है तो यहां पर इस प्रकार यहां पर वो दो काम नहीं करेंगे क्यों कि यहां पर दिया गया है कि उनमें गद्धिया करने क करना यह दोनों लोन बत्चों को नहीं बतागा क्लियर हुआ है याद जी तो निटेमिंट के बताए आपको समझ में आ गया बार आट अगर आपको समझ में आ गया है तो पहला काम पिद्शुर कर दो और дома आजा है तो कोई मतलब नहीं ठीक है इतनी मेना से पढ़ाने का कोई मतलब नहीं है अगर आपको लग रहा है कि में बहतर भ्याख्था कर रहा हूं तो बह Olis एक कच्छा के अनुभाग अ को पेट्रोलियम और कोईले के ये दिखे कच्छा पांच के इंसियाटी पार्ट लास्ट वाला लेसन है कोईलों के भंडारों में रिक्तिकरण प्रकरण पढ़ाने के लिए मल्टी मेडिया कैप्सूल का प्रयोग किया गया जबकि अनुभाग ब इससे आप लोग सारे कोच्छिंग हो के लोग से पढ़ते हैं तो लोग दो तरहते हैं जैसे महीं ऐन लिए एक मुखे हो गया एक ऑनुभाग बी वाले क्या करते हैं आते हैं कहते हैं कित्सक्रा सॉतर कर कrijk करें डिखे है तेपने समझां कि इस लोग ने फोग ले आप लोगे गले ने उतरने वाला है तो यहां पर दिखते हैं कैसे ग्रीन बोर्ड एक अच्छी द्रसमागरी नहीं यह यह बता हो आपको यह कहें कि मैंने साइज स्क्राइब प्रस्नी की ब्याख्या नहीं की तो कोई लड़का फेल हो गया यह तो हुआ नहीं यह तो गलत बात हैं जैसे मेरी बात ले लो मैं लो यहाँ पर आणिशनों की ब्याख्या घर के पर दाता हूं और अब परिच्छम जतने लोग शीटेट पड़े हैं आज तक करिकार्डे मेर को चीजे बताएंगे तो आप क्या पास कर जाएंगे जी नहीं अब क्या रहा है कि मल्टी मीडिया सामागरी का प्रयोगा पेच्छा कि अधि मित्वियापी है ऐसा भी नहीं सस्ता मेंगा कोई सवाल ही नहीं आप सेलेक्शन के लिए पढ़ रहे हैं ताइम पास के लिए तो अभी इंद्रियों को शामिल करने जैसे जब मैं पढ़ाता हूं तो जब आप इच्छर देखते जैसे मैंने आप बता दिया कि आप दो घंटे की कोई फिल्म देखें उसकी स्टोरी और दो घंटे कोई बुक पढ़ें दोनों की किसकी स्टोरी आप अच्छी तरह से बता प चले तकी ज SHAbn twin पूछे आपकी आपके दिमाग में आपके पापा का चित्र आजाता है तुरन्द आपके दिमाग में अ क्या क्यों और पढ़ाने का तरीका और मैं उसी तरीके से फालू करकर बाता साथ आपको यकीन नहीं होगा मेरे हां सीटेट कोई फैल नहीं होता जो लापरवाही करेगा नोट्स नहीं पड़ेगा हमारी बात को नहीं मानेगा वही फैल होते हैं बाकि कोई भी फैल नहीं होता इसलिए मैं बार-बार कहता हूं कि थोड़ी चीजे किसी भी बात को लेकर पर हाई को लेकर घुमाणना करना चाहिए चीजों को समझना चाहिए अपना बेश्ट देना चाहिए इसलिए इसका उत्तर क्या होगा चौथा डीस का राइटेन सवर होगा मैं आगे बड़ रहा हो अगले प्रश्ण की तरफ अगला प्रश्ण से आद आपको दिखाए दे रहा होगा एक अच्छा में औसात से कम चार बिद्यार्ती हैं उन्हें अन्य बिद्यार्तों के समान लाने के लिए सबसे प्रभावी भियो रचना क्या होगी यहां पे चार बिद्यार्ती है ठीक है चाप दियार्ती कोई है जिसे जिनके नाम आ रहे है जैसे हैwhyuste आपे अमित है मेरी तरह मंद बुद्धी के लोग है अब इसे कहों सा ऐसा प्रवावी है कि ताकि ये सभी लोग आप लोग की तरह बन जाए ऐसा क्या करेंगे ज़रा फटा फट कमेंट करेंगे ये चारों आपकी तरह हो जाए इन्हें हम अगली पक्ति में बैठाएं उन्हें काम का अचान करना उनके अनुसार सुधारात्मक उपायू प्लब दे कराना फिर मैं के देखता हूं यह सुनिश्चित करना कि वे नेमित रुप से विद्ध्याले आएं अरे भीया हम तो कभी क्लास नहीं छोड़ते थे मेरा रिकॉर्ड है मैं कभी भी लाइफ में अपनी क्लास म तो हम अगले दिर रात को उसको मैनेज करेंगे मने अपनी टाइम टेबल पर कोई भी छिडशार नहीं करेंगे मतलब यह भी गलत हो गया फिर कह रहा है उन्हें घर पर करने के लिए दत्यकार दे अगर हूमोर करने सो जाए भी हम तो हूमोर कभी नहीं करते थे अगर क्या बहुत सारा किसी को लिखने के लिए दे दिया जाए यह खुब चाप करा हो क्या वो सलेक्षन पा जाएगा जैसे मैं आपसे कह दूं कि आप मोटी मोटी किताबे पढ़ लो तो क्या आपका सलेक्षन होगा क्यों कि आपको छोटी जील चाहिए आप के देसर सौट नोर्स द रटनेस जो भी हैं इन सभी के बारे में हमें कम्यों को पचाना चाहिए उन कम्यों का धार पर में सुधरात्मक काम करना चाहिए इससे क्या होगा अब देखे हैं कि मेरी बात को ध्यान समझेगा विव रचना सचसे प्रभावी होगी परिच्छनों टेश्ट के माध्यम से से ज्याद कैसे ज्याद करेंगे टेस्ट के माद्यों से कौन सा पक्रिच्छा बाला नहीं उनकी कमजोरियां क्या है उनके प्रफिद्धार दरात्मा को उपाय करने चाहिए ठीक है यह बात आप लोग को ध्यान देना चाहिए मैं आगे बढ़नों अगले प्रश्ण की तरफ नहीं मैं कूटा कम गया हूं क्योंकि मैं सुरू से मंदबुद्धी रहा हूं तो इसलिए टीचर में बहुत मानते थे और मैं आगे भी रहा हूं तो यहाँ पर हैं एक संतुलित प्रश्ण पत्र बनाने के लिए निम्निकित च कमेंट करेंगे और कमेंट करने के बाद जबाब देंगे इतनी महनत से पढ़ा रहा हूँ गर ऐसा को यूट्यूब पे चनल पढ़ा दे वीडियो को अंसस्क्राइब करके चलेगेगा मैं इस बाती गरिंटी लेता हूं कि अगर आप डेली क्लास में है सीटेट में बाहर ज से बेच दो फेसबूक पर कारेंगे कि पहले प्र Georgetown बनाना पहले क्या करेंगे करके का चलिएफिक है पर सबसे पहला काम क्या करेंंगे हम प्रस्ट पहले नहीं लिखते हैं लें यह देखते हैं हमने भी तक पढ़ाया था क्या के टौपिक पढ़ाया था बच्चों कैसे चीजें को हम समझाने का प्रयास करें को यहां पर सबसे पहला काम क्या करेंगे हम पहले प्रैशनने लिखेंगे हम पहले दe करेंगे अच्छा जार करते हैं मैं कच्छा वालों को पढ़ाता हूं वहां पे बच्चे सीखते जलदी हैं तो सबस्क्राइब करेंगे हम पहले दियाइन ताहर करेंगे फिर उनका ब्लूप्रिंट फिर क्या बनाएंगे उनका ब्लूप्रिंट उनका फिर ब्लूप्रिंट बनाएंगे फिर उसके बाद कहेंगे कि यार अब तो ब्लूप्रिंट हो गया अब एक काम करते हैं पहले प्रस्ण को लिख लेते हैं हमें काम करते हैं पहले के चाफ रजट रखन एक नंबर गरते भी ये बड़ा किस पांच नंबर मोख नो बहें तो जो अंक योज़ना होता है वाप हमेसे अंत्मे में बनातें हैं इसलिए इस परिफ्त और सभी उत्र होगा वा क्या होगा एक करा होगा इस दिएगे परिफ्ट का सही जबाब होगा मतलब जितने लोगों ने यह नियुए बताया है एक लिए उन्हें के जबाश्य क्या है पुरी तरफ यहां से दिखिए अब आपके पर सुरूर खतम हो चुके अब हम बढ़ते हैं मैध की तरफ क्या आप सभी साथी जो लोग अभी तक देख रहे हैं किया आगे आप लोग मैध की क्लास के लिए तयार हैं जहां पर हम लोग कि पढ़ेंगे जब हम लोग यह प्रयास करेंगे कि मैध सिछड के साथ हम लोग कुछ मैध के सवाल को भी हल कर ले अगर आप लोग तयार हैं तो फटा फट वाई कमेंड करें और इलनी पर दोड़केस पर जुड़े रहें और एक छोटी सी निवेदा ने आपका एगर आपको लग रहा है कि कि आप लगातर महनत करकर सेलेक्ट हो सकते हैं इस वीडियो को अपने साथि मित्र hm तक जरू पहुचाएगा इतना काम आप करिये अगर आप ऐसा नहीं करते अगर आप अपना विवक्ति नहीं बेखते करते तो आपके पठन पाठन में दोनों मुकमिया है इससे सुधार करिए वरना परिणाम थोगला सा दुखात हो सकता है कि मैं बढ़ रहा हूँ तब तक मैं अपना ब्यस्ट दोंगा क्योंकि मैं tahunum उम्मीद करता हूं एक च्छाएं है या आपके लिए महत्तवोण होंगी ठीक है तो चलिए आपके सामने पहला प्रश्ण साहथ दिखरा होगा लिए बोट पर चलिए फटा-फट कमेंड करके बताइए कि तेहवार के समय कच्छा 5 में प्रत्सप पक्रण के समय शेल पर चर्चा किए आजकल सेल होता है ने सेल लगता है ठीक है सेल पर कच्छा चच्छा शुरू की गई कच्छा में इस प्रकार की जो चर्चा है अब फटाफट कमेंड करिएगा और जो लोग इस वीडियो को लाइफ करेंगे और कमेंड करके दिएगे प्रश्ण का जब आप जरूर देंगे शबी लोग मतलब आयसा नहीं कि कुछ लोग जबाब दें तब आपको देना पढ़ेगा पर दोमें आपको पढ़ने का कोई मतलब नहीं है उतना ऴीदा में पढ़ाऊं अपका कोई आधि की में वहाइं यहाँ पर करेंगे क्या कि अपने बाद विवास समस्दी को बढ़ाने में बिद्यार्थी को साहता करेंगे अब ये बताइए कि आप बाद वियाद को बढ़ा कर हम सिल में परसेंटेज को तत्तिकों समझा सकते हैं ऐसा कर पाएंगे अगर कर पाएंगे तो अच्छी बात है तो यहां पर यह तो गलत हुआ ठीक है यह वाले जितने थे वह गलत हो कच्छा में गर्मा गर्मी बहस तो नहीं करना है महौल खराब नहीं करना है बच्चों को शिखाना फिर आगे देखेंगे कि एक दूसरे की विचारों को सुनना जैसे मैं जब अपनी बाते रखता हूं तो आपकी बाते भी सुनता हूं ऐसा नहीं है कि जब मैं बढ़ा रह की त्यारी कर रहा होगा तो इस बात को भली बात ही जानता होगा कि कच्छा में संप्रेशन होना चाहिए और आप बड़े बच्चे हैं दूसरी अपना तर्क प्रस्तूत करने के लिए उन्हें क्या करना चाहिए ठीक है ताकि हो जो बच्चा वो अपनी बात लग सके हमारे की इस प्रिशन का उत्तर जो होगा वह अभी तक तीन आपको मिल चुका है आगे देखता हूं उपेच्छा की जाने चाहिए यह कच्छा में सोर के अस्तर को बढ़ाती है दूसरों को परसान करती याद रखेगा कच्छा में सोर होना चाहिए जैसे मैं पढ़ा रहा हूं आ आपके कमेंट आने चाहिए अगर आपके कमेंट नहीं आते आपके संख्यां नहीं बढ़ती आप सियर नहीं करती इसका मतलब मेरे सिच्छन को उसर में कमी है मुझे पढ़ाने नहीं आता मैं बेसक कितना भी बेतर प्राओं जब तक आप एक अच्छा जीवन दिक अच्छ की परिच्छा जब भी देंगे यकीन हैं आप इलनी विद्रगेश को जरूर याद करेंगे फेज़ुक पेज इस्टाग्राम ट्वीटर यूटूब हर जगा इलनी विद्रगेश है अगर आप कोई भी यूजर है तब जरूर जुड़िएगा अगला प्रस्ण आपके सामन सधित आकड़ों के विशलेशन संबंदित गतविधियों की समझ का आकलन करने के लिए सरवाधिक उचित रुपात्मक कारी क्या है तो जो साती लेनी विद्रगेश को देख रहे हैं लाइप क्लास पढ़ रहे हैं वे कमेंट करके अपना जवाब जरूर देंगे सभी साती और इस वीडियो को अपने सभी साती में त्रों तक सेयर जरू करेंगे जी आनुप जी आप लोग तो डेली क्लास में रहते हैं यह क्लास प्रत दिन साम साथ बजेशे होती है लाइप चलती है और अगली क्लास cdp की होगी वो साड़े आठ बजेशे होगी वो भी इसी चैन कॉपी नोट्स भी प्राप्ट कर सकते लेनी भी दुर्गेश की आईए यहाँ पर हम इस प्रश्ण की चर्चा करते हैं देखें हम आकडों का बिश्लेशन जब करते हैं इसके लिए क्या होगा सर्वेच्छन पर आधारित परियोजना बनाएंगे क्या बनाएंगे सर्वेच् बच्चो को इकठा करें आखड़े जैसे कही देंगे आप लोग लोग अपने घर जाईए घर से बताइए आप घर में एकतने सदश्च है तो करे जैसे आप और हो गए बहार जोगये होगाए UP मेरा पाठ्बाइब करेंगे इस तरा से क्या किया हम ने सर्विछन किया कि अपने घर से लाएं और देखें किनके घर कितने महिला है कितने पूरुत हैं इस प्रकार हम क्या करेंगे इन तत्य को अच्छे से जान पाएंगे, इन तक्त्यों कर दो समझ पाएंगे कि उनकी समझ का आकलन करनें का ये स्पसे सर्वत्तम है. मना बीना अविशर्षण की ज्यात करना श्ञंभों नहीं है. ठीक है तो उसके लिए क्या करना होगा सर्वेच्छन करना होगा बच्चे को पता भी नहीं चलेगा कब उसने सर्वेच्छन किया क्या होगा बच्चे को पता भी नहीं चलेगा अब जैसे यहाँ पे रोल प्ले करने का कुछ लोके इंसर रोल प्ले करना दूसरा इसका सही जवाब होगा तो जितने लोगों इस प्रिश्ण का उत्तर भी बताया है उन सभी के उत्तर सही है बाती के उत्तर गलत है तत्य को समझेगा ठीक है यूँकि यहाँ पर आकड़े को प्रस्तुत करना है सभी आकड़े लाकर कच्छा का एक साथ प्रिशित गार कि वहां कि एक यह क्योंकि आकड़े को टोटल करना है इसलिए मैं क्लाइन से लिगा क्योंकि आकड़े करने और टोटल करने बाद हमें जाएंगे इस कछा के कुल परिवार की सदस्की संख्या कितनी है किलियर होगा आगे बढ़ना अगरे प्रश्णीकी तरफ आप वी गौच्किक इन दोनों को जरूब पढ़िएगा मैथ में मैं सीडीपी के लिए और गणित के लिए इनको भी पढ़ लिए गणित के लिए देखे पियाजे का यह विश्वास था कि सामाजिक अनुदेशन से सीखना होता है गणित का एक सिच्छक पियाजे के सिधांत में बाप कि एक छोटा से के जैंपधा जैसे मैं से कह दूँ कि क्या आप लोगों को गाली देना आता है कि ऑ भी तो गले कहां जा। आप ने कि अध्यापक नेसख वाजा घर के लोगों ने सिख़ाया या अपने कहां ने सीका है तो आप कहते हैं कि कहां से सिखा अपने तो समाज से सिखा कहां से समाज से सिखा तो यह जीन प्याजे की बात है अब जीन प्याजे कहते हैं कि समाजिक और अनुद्शक से सीखना होता है गणित ऐसी चग प्याजिक से दाने बिश्वास करता है और वो कहता है कि क्या कि सामु स्माइक परयोजना का परयोग करके हम क्या कर सकते हैं बच्चों को आसाली से सिखा सकते हैं कि अब यहां पर नहीं जाना है कि हासर हमने आपके नोट में दो पड़ा तो आप पर यह लाइन दिया है एक अच्छा बहुत सारे हस्त परक्षालगों का अगध्विदियों का प्रयोग करके ठीक है भाईया वह एंसे अभ दोजार पांच के अधार पर एक प्रस्ट के सुरुवात में का प्याजे ठीक अगर यह पूछ़गा कि भाईया ताजमहल किस जीले में है तब तो मागरा बताएंगे ने उत्तर परदेश बताएंगे तो प्रस्ट को भासा समझे अब क्यों ताजमाहल लोब जाईए कि ताजमहल कह दिया तो मतलब भाईया बात सफा है भाईया ताजमहल से तीन प्रस्ट में कि ताजमहल किस जीले में है तो आप कहेंगे आगरा में है ताजमहल किस प्रदेश में तब उत्तर प्रदेश कहेंगे किस देश में तब भारत कहेंगे अगर यह तो नहीं कहेंगे ना कि ताजमहल किस देश में तो आगरा में है इसलिए प्रिश्ट मे कि समाजिक अनुदेशन के अनुशार होगता है मैं आगे बढ़ रहा हूँ अगले पिश्टिंग के अंदर ठीक है के आगे मैं लंभी क्लासा आज नहीँ लोगा गवीड़ी आपकी संक्या काफी कम हो जा रही आप लोग सेर नहीं पाती नहीं संद्थ के इप क्यों मैं की पड़ागोगी पढ़ा दूँगा उसके बाद हिंदी के आज नहीं पढ़ाऊंगा ठीक है तोकि आप लोग की संख्या बहुत ही कम है एक उमा सम और विसम संख्याओं की संकलपना को समझ नहीं पाती उमा कोई लड़की है ठीक है ठीक है उसकी संकलपना को सुधारने के लिए सिछिका ने भिन रंग वाले कुछ बीस कंकड लिए और उनसे उनको जोड बनाने के लिए कहा साथी एक से बीस तक के संक्याओं को छाटने के लिए जिन कंकलों के जोड़े बन जाए उनके जोड़े नहीं बन पाए वो क्या कहा उन्थ प्रश्णोron को छाटने के लिए कहा कि अब आपको बताना हैं यहां पर क्या दिखकत होगी मालिज्ध आपी को अध्याथ नोस juvenile कमेंड करें कमेंड करें में सभी लैसे लिए से सब्सक्राइब करें कमेंड करें हैं अधिए से यहाँ पे समावेसी सिछह है इस प्रस्चरा है इसप्रक्र पढ़ना है आप लोग को समावेसी सिच्छा अगर आपको सीटेट पास करना भी या पांचे टॉपी तो सीटेट में पढ़ना है सीडीपी में बस उतना पढ़ लिया कोई माई कला सीटेट रोक नहीं पाएगा मैं तीन टाइम सीटेट खुदी क्वालिफाई हूं और भी बीना पढ़े कभी पढ़ने का मोगा ही नहीं मिला चलिए बताइए सबी फटाफट कमेंट कर गए चलिए बात यहां पर देखिए कुछ लोग कह रहे हैं चासुक बिद्यार थी देखिए यह वान हिले की संकलपना का आपको याद है यहां पर वान हिले की बात नहीं क अब यह से यह होता कि बच्चा यह कहता नहीं यार यह तो त्रिभूज है कि चतर्भूज है वह इस बात के नहीं उसको समब विश्व की संगल अपना ही समझ में नहीं आती हो मेरी तरह मंदबुद्धी है वह मंदबुद्धी है तो क्या होगा थीक है तो अब यहाँ पर दिखेंगा बच्चा मंदवुद्धि में और जब मंदवुद्धि का है तुर मैं इक तरीकां बताओंगा सनस्कित कि आपके 30 नमबर हो जाएंगे नियुक्त को समझा दिया किसे करें शौर करना है किसे तो आपको सीटेट कोई रोग नहीं सकता चाहिए आप जगड़ा करें लडाई करें कुछ भी करें लेकिन एक बार अगर आप कॉलिफाई हो जाते हैं तो यह आपके लिए माने रखता है विए कि आपके लिए ब्रक्ति से ज्यादा सेलेक्शन माने रखता है समय के साथ लोग कि अगर आपके आएम आपके नोकरी आपके साथ है तो लोग क्या करेंगे आपका समान करेंगे वरना आपकी कोई समाज में नहीं होगी जैसा मैंने देखा है यहां पर क्या होगा उसको ब्यत्तिकत ध्यान क्या हो सकता होगी कैसी ब्यत्तिकत ध्यान की अगर बच्चा कोई बार-बार समझा रहें नहीं समझ पा रहें क्लास में तो क्या करेंगे बहगा देंगे उसके पास जाएंगे और पताएंगे क्या दिक्का तुरी बताओं क्यों तुम्हें समस्म भी सम नहीं आ रहा है यह यह ऐसे होगा यह ऐसे होगा उसको नजदीट जाकर अब उसे क्या कर भी बताया है उन सबके जवाब सही है कि ठीक है मैं अगे बढ़ रहा हूं अगले प्रेश्टिंग की तरफ कॉंसर्प क्लियर हो रहे हैं सबके न यहां पर देखिए उच्छ क्रमई चिंतन कॉसल बात को समझे रहे हैं कि नहीं दिख रहा है आप लोग को ऊपर छोड़िया गया कुछ कि पर आधारी प्रश्ण की मांग क्या है कि पते ही समझ सभी लोग फटाफट कमन के लिए कि सभी लोग फटाफट कमेंड कर वैसे मैं इसकी ब्याक्षा जरू करूंगा अगया है सब लोग आप लोग सपोर्ट नहीं करते क्लास में कितना भी कह दिया जाए कि आप लाइक कर दिजिए वीडियो को शेयर कर दिजिए लेकिन आप लोग सपोर्ट नहीं करते हैं हमें सीटेट की तरह पढ़ना होगा किसकी तरह सीटेट की तरह पढ़ना होगा किसकी तरह सीटेट की तरह पढ़ना होगा किसकी तरह सीटेट की तरह पढ़ना होगा हमें क्यों पढ़ना नहीं होगा कि मैं 10 गंडे पढ़ता था मैं 8 गंडे पढ़ता मेरा सीटेट नहीं व अब आगे देखते हैं उसके बाद उच्छ क्रमी जो ग्यान होता है उसको पाने के लिए हमें गहन चिंतन करना पड़ता है उसके लिए क्या करना होता है गहन चिंतन के जरूत पड़ती है इसकी गहन चिंतन की जरूत पड़ती है उच्छ कौसलों के जरूत पड़ती है हमें ज्ञान को विक्सित करने के लिए उचिक्रमी चिंतन कौसल पर आधायत प्रश्ण की मांग करनी चाहिए अब अल्गोरिथम का ज्ञान मैंने आपको बताया है कि NCF 2005 को मैंने जब पढ़ाया था तो मैंने एक बात आपको बताई थी अल्गोरिथम नहीं होगा सुत्र ज्ञान नहीं होगा अब यहाँ पर दो बात हैं A और B में कोई एक चैन करना था आपको तब यहाँ पर इसका उत्तर क्या होगा कुछ सीमा तक संग्यानात्मक प्रयास और ज्ञान इसके लिए राइट एंसर होगा मतलब जितने लोगों इस पुरी तरश्य है किसी कोई मन में डौट हो किसी के मन में कोई समस्या हो तो आप left out comment करेंगे और comment करने करने के बाद आप जब आप जरूड़र देंगे ठीक के घ्लांगे पृष्ण की तरफ प्रदीप को एक लड़का है एक टूटा हुआ रूलर जिस पर दो तीन चार पांच से दिखाया गया है और पूछा जाता है कि रूलर में 6 सीमी कहा है ठीक है वह उठाता है और रूलर पर 5 सीमेग निशान को चिन्नित करता है उसका उत्तर क्या है चार बिकल्ब दिया गया है आप अधर, दिस है जितनी भी ही हो सब लोग कमेंट करके जवाब जरूर दीजे मैं चाहता हूं कमेंट में आप लोग बॉक्स को भूल कर दें अपने जवाब से कि अधिये कि अधिये कि सभी लोग फटाफट कमेंट करेंगा अधिया कि सभी लोग फटाफट कमेंड करिएगा और प्रश्न का जवाब देजिए हैं कि बताइए सभी लोग फटाफट चलिए क्वाब की उपर है क्योंकि यह केवल निसान को देख रहा है नहीं की जीरो और पांच की रुप में चिनित दो बिंदों की बीच की दूरी को खाब या रहा है ल कि भईया आप दो तीन चीनिक दिखाया गया उपूछा जाता है डूर पर चैसे मी कहा सभी क्रते Nitक जा रहा है और यहां पो टृक कर देता है से यह बता रहा है कि संकरप्ना सब्सक्राइब कि यहां पर द्यान से देखिएगा इस प्रिष्ण का जो प्युक्त बिकल्प होगा गलत हैं सही बात गलत है क्योंकि सब्सक्राइब क्या क्या है तूट अ क्या है रूलर ना मुट कुंत हृण टूट रूट वा है है कि उससे ब्रूर करना है कर चाहिए था साथ को चिनित करना था सात हुआ कि एक से मीटा एक रूलर है से यहां पर दो सुरू करता है यहां पर दो तीन चार पांच चछाष ind आता तो यहां होता कि तो कहां पर यह NCRT के अधार पर आप जड़ा बताईएगा सभी लोग जो लिए वीडियो को लाइब देख रहे हैं कि NCRT की किताब जो प्राथमी भी द्यालम चलती है उसका नाम क्या है करके अगर कि बरतियारी सीटिट के बाद तो आप भी से के इंटर्वी के लिए तैयार हो जाईएगे सब्सक्राइब करें जुली वीडियो को लाइक जाख रहे हैं इस अधिश्य व्यावर कमेंट करेंगे और देगे पश्णका जबाब देंगे ठीके अब क्या रहा है क्योंकि किवल निसान को देख रहा है जीरो की पाच की रूप में चिनी दुबिंदों ग्विश के दूरु तिक उसे पहले कह दिया गया है कि प्रदेव को टूटा रूलर दिखाए गया और पूछा जाता है और पांच से में करता है इसका मतलब गलत इसलिए इसका उत्तर क् का जवाब दीजेगा प्रस्टन थोड़ा सा बड़ा है लेकिन आपको जवाब जरूर देना है कि हां गणित का जादू सही बात है कि हमीदा अपने विद्यार्थियों को गणितिया योगताओं को संवर्द्य करने के लिए उन्हें सदा संख्या प्रतिरूपों का प्रेट प्रतर लिखें तो जितने लोग वीडियो को लाइब हैं तो सब्सक्राइब करें कुछ लोग गड़सी होंगी कुछ लोग PCM पढ़े होंगे कुछ लोग MSC होंगे सब ही लोग के जबाब दे हैट प्रश्न का उत्तर क्या हो कि इस प्रश्नों के सिट के माध्यम से वह यह चाहती है और द्यारती यह लोग कर सके त्य लोकन कर सके वह क्या चाहती है हमीदा यहां पर क्या चाहती यह करें करें जक्कूर जब क्रते कि असर्वीं लोग फड़ा फट्र कमेंड करें यह कुर्भ्व कि सब्सक्राइब यहां पर एक उनक्री अतवर गलती हो गई थी यहां पर साथ सब्सक्राइब कि ताप तीन आया यहां पर देखिया आइगा तो यहां पर हमने क्या देखा कि यहां पर हमने देखा ऑफ लोट साथ एकृसमें एग मभटायर थो होगा आईए जब भाजक को 10 की घटत होती है तो दूसरेन पर भाजक को यहाँ पर क्या था दस की घात एक दस की घात एक यहाँ पर क्या था दस की घात एक दो तो यहाँ पर भी दस की घात दो उत्तर समान आ रहा है यहाँ पर क्या दस की घात तीन यहाँ यह गलत हो गया जब एक गुड़ दस को भाजित किया जाता है और दूसरे को दस से आए जाते हैं तो भागफल भी 10 की घाट से घटा जाता विए भागफल घाटा नहीं है भागफल सेम है इसका मतलब यह भी मतलब है भाकपल कई हैं रोग हुआ भाग Megi अलग हुआ भागफल से मारई भी गलत यहां पर क्या है यदि भाजक और भाज दोनों दस की घात से बढ़ाया घटाया जाते हैं तो भागफल हमेशा समान रहता है चाहिए आपे हम 21 में गुड़े 10 की घाते 3 कर दें और divided by 7 गुड़े 10 की घाते 3 कर देंगे तो भी इसका मान 3 ही आएगा मने अगर सामान रुप से 10 घात बढ़ाएं या घाताएं तो भागफल जो होता है वो हमेशा शमान आता है इसलिए आप पर दियेगे प्रशन का जो उत्तर होगा वह यहाँ पर ए सही जवाब होगा ए इसका राइट एंसर होगा जो लोग इस वीडियो को लाइब देख रहे हैं फटा फट कमेंट करके कि वह इतना बताएं कि आपको यह समझ में आ गया समझ माई गया ना मतलब एक लाइन आप तो जानते रहेगा किसी भी भाग फल में किसी भी भाग में अगर हम दोनों तरब दस की घात बढ़ाते हैं या घटाते हैं उसके भाग फल में कोई भी अंतर नहीं आएगा कि लियर अगला प्रश्णाप के सामने साथ आपको डिस्प्ले पर दिख रहा होगा तो ज़रा फटा फट कमेंड करिएगा और कमेंड करके जबाब दीजे क्यारा है कि कच्छा पांच के कच्छा भी याद रखेगा नहीं तो आपको कहें गिसा इसका उत्तर अपने हाँ यह बता आया था तों में कच्छा के आधार पर चलनना है कच्छा पांच के विध्यारतियों के समस्या है एक बटे दो और एक बटे तीन को सही तरीके से हल कर सकते थे लेकिन वे इस समस्या का हल नहीं निकाल सकते थे कि आधे केक में एक बटे तीन केक के टुकडे हैं आधे केक में कितने एक बटे तीन केक के टुकडे हैं इसका कारण क्या है बताइए लेकिन जब उसको हल करने की बात आती है तब हाती है समस्या बढ़ने लगते से इस दसा में आप क्या करेंगे गजद देखिये और चलिकार अंसे इसका मतलब यह जब बच्चों को पढ़ा आ अच्छा की उच्छ नहीं एब टेयारतियों का बहुत खराब घर बहुत हैं इसकी खराब नहीं आप लोग अच्छे फिर धीर कियुक्तियों की दो समझ्यां गणती तोलता को समझने में योग नहीं है यह वाज्ट साहायता के पढ़ाई गई है हुए जैसे मैं जब पढ़ाता हूं तो मने सीटेड की भासा कо कैसी आती है कैसे आपको परिच्छा में सब्सक्राइब करना है कितना या 100 प्रिश्ट आया और किसी के क्लास में 10,000 लड़के पढ़ते हों और वहां से अगर 100 लोग सेलेक्ट हुए तो उनका रिजल्ट कितना हुआ एक परसेंट हुआ नहीं तो कौन बेहतर हुआ 100 परसेंट वालन है इसलिए हमें क्या करना है भासा को तत्यों को ध्यान द एक यह बखना आपको साद डिस्प्लेय पर दिख रहा होगा कच्छा तीन में दो अंकी संख्याओं को बेकलन अचे बैकलन क्यों कि पता जारा कमेंट करकर के बता है कि बैकलन क्या होता है कि ध्युक्त भासा याद रखिए घटाना होता है फिर सिचक निम्निखित चरणों को उपागम करता है जो सिच्चक है वो निम्निखित चणों का यहां पर उपागम करता है आई उपागम आप भी देख लीजी क्या कर रहा है पहले क्या रहा है कि अस्थानी मान की द्वस्था की समझ के साथ दोवंग की संख्याओं की पुर्णरा भृत्ति करना है ठीक है कि फिर यह प्रदर्सित करने के लिए कि छोटी संख्या को बड़ी संख्या से घटाया जा सकता है टेली चिनों का प्रियोग करके अस्थानी मान के प्रतेक कालम के अंतरगर संख्याओं के व्यक्लन का अनुप्रियोग करके अब आप बताईएगा इस इस्तिति में सिच्चक के पार्ट का किस पार्ट का विकास कर रहा है जो इस वीडियो को लाइब देख रहे सब्वी लोग फटाफ़ट कमेंट करें अगर आप सीटेट को सलक्सन चाहते हैं अगर आप चाहते सीटेट बहतर स्कोर करना तो भया गणित में पूरे नंबर मिलेंगे आपको इसे आपका परचे कराता है ठीक आईए इसके बारे में देखते हैं यहाँ पर मैं आपका ज्यादा समय नहीं लोगा यहाँ पर सबसे पहला जो अस्थानी मान है अस्थानी मान की विवस्था की समझ के साथ दो अंके संक्राओं की जो पुन्रावित्ति करना है वो क्या है वो व यहांपक बच्चो को चरण फष्ट में अस्तानी मान व्वस्था को समझ के साथ, दोंकि सिंख्याओं की पुंचि पुन्रा वित्ति की विवस्था संक्र庭्ण पना के अध्यान ना को समझह रहा है। लेकिन दूसरे चंघंथ में क्या कर रहा हैं? जो सिच्छक है बच्चों को यह परदासित करने के लिए कि छोटी संख्या को बड़े संख्या से घटा जा सकता है इसके लिए टैनी चिलनों का प्रियोग करता है इसका मतलब यह परिकलन प्रक्रिया कहलाती है यह परिकलन यह परिकलन परिक्रिया काले उसके बात अगले च्रण सिच्छक बच्चों को बता था स्थानी मान के प्रतेक कालम के संक्रियागों का उधाना को पर लुद्ध करता है यह क्या करता है years का मतलब यहां पर वो क्या कर रहा है संक्रियां का अधाना कर रहा किसकी संक्रियां कितनी होती है कमेंड कर बताएगा सीटेट का पूछा कोस्टन और के बिएस के इंटर्वियू का भी के बिएस इंटर्वियू में भी पूछा गया है और साथे साथ सीटेट में भी गरती संक्रियां क इतनी है सभी लोग फटापट कमेंड करें बताई इसका उत्तर क्या होगा विवस्था परिकलन संक्रिया अब बताई को इसका राइड है आप तो बता सकते हैं यार आप लोग इतनी है यहां डियेता आपको देखा कि पहले ब्रॉस्ता मतलब बी और सी मिस्कोई एख होगा फिर परिकलन फिर संक्रिया मतलब यहां पें दूसरा इसका सव जवाग जितते लोग में प्रश्ण का उत्तर थी बताया था उनुसर प्रूरी तरह से थिक कच्छा मैं आखे बढ़ रहा हूं अगले प्रश्ण की तरफ है कि यहां पर यह आखिली प्रश्ण की किसके बाद मुझे लग रहा है हिंदी मुझे दिक्कत होगी यहां पर दिखेगा बिद्यार्थियों से और द्वाधर शम्मो कोणों के मद्य शंबंद अस्थापित करने किलिए कहा जाता है वे कई आकर्तियां खिषते हैं कोणों को मापते हैं और यह देखते हैं कि औरध WARधर शम्मो कोण आपस में शमान है कि अब ज़रा कमेंट करके बताइए जो लोग वीडियो को लाइब देख रहे हैं कि इसका उत्तर क्या होगा कि सभी लोग फटाफट कमेंट करें कमेंट करके जवाब दें यह गणि कि सिचड़ गई आखरी परेशन है कि गणी सिचड़ आखरी परेशन है सबी लोग फटावर जबाब क्या होगा इसका कि यह सभी लोग कमेंड़ करें जबाब ज़या करें है यह पर आप अनुप्चारिक निगमन अस्तर पर और दुवादर समुख कोणों के मद्द संबंद स्थावित करने के लिए कहा जाता है वे कई आकृतियां खिशते हैं ठीक करते हैं वे कई आकृतियां खिशते हैं पर ध्यान देजेगा कई आकृतियां खिशते हैं कोणों को मापने का भी किष कर देखे नहीं वह पहले क्या कर रहे खीच कर इसका मुत pre-py сожалению अब इसका इसका उत्तर क्या होगा को अस्तर पर किसे कर रहे है कि यह कुण कैसा है यह कुण कैसा यह कूण कैसा यह कुण कि अ ये पेन दौärद करना बिनकि संभव नहीं कर्णाय करते हैं कोनफ करने की लिए फिर उर्धादत समय और समान होते हैं विद्यार्थी द्वारा या दाणा गmoiाद करना भीन भिशियर संभव करतल में सुरू करने कितने यह साती हैं जो हिंदी सिच्ण के लिए नहीं प्रयाश करें तथ्यकों असपष्ट करने का पूण प्रयाश करें का मिझे अगली क्लास चाल जाईगी तो मैं पढ़ा नहीं पहूंगा है कि इसके बाद कुछ गडर अगली क्लास मेरा गला वैट रहा है है तो यह पर क्योंकि अगली क्लास लएनियर बिद्रगेश पर है प्रस्टन आपको दिखना ही रहा है चलिए प्रस्टन में आपको खाली दिखा दे रहा हूं देखिए इसके बाद अगली क्लास मेरी है करें और अगली क्लास इसलिए मैं हिंदी सिच्टन को नई पढ़ा रहा हूं तो आप लोग टेलीग्राम पे आउनलेंग क्लास के लिए 63063 244 367 पर वार्टसेप करके आउनलेंग क्लास नोट वीडियो लेक्टर समधी जयंगारी ले सकते हैं ठीक है तो चलिक कल की सीरीज विमें इसको मैनेज कर देंगे तो इसलिए बहुत बहुत धन्यवादा सभी का वीडियो को अपने साथी मेत्रों को सेर जरू करिएगा क्योंकि इसके बाद अगली क्लास जो साथ आड़ बजेश है तो जरू जुड़िएगा ये क्लास प्रत दिन साथ बजेश होती है तो जो लोग जोनपूर से जोनपूर लाले को पूचा दीजेगा अगर आपके संक्या भहुती बहुत भातार रहेगी तो मैं आपके लिए कुछ अन चीजे की सिरीज भी सुरू करूँगा सीटेर के लिए कुछ महत्तपूर्ण चीजे इसके लिए आपको वीडियो को सेर करना पड़ेगा लोगों तक पहुचाना पड़ेगा बहुत-बहुत धन्यवादा सभी का कि बेस्ट आफ लग जय हिंद जय भारत आपकी मन में कोई प्रस्ण नों जल्दी से पुछ लिजे कोई प्रस्ण कोई डाउट हो कि मेरा गला बैठता जा रहा है कि सुबह से बीना खाय तो बैठे रहो उपर से क्लास में भी इसमें काम चल लाए ना स्टूडियो का को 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 सवाल को इस प्रस्ण आपका कि मन में कोई सवाल नहीं है आपके है कि हो तो बताएए कि चलिए तब अब को सवाल आपका है कि ठीक है कि चलिए बेस्ट आफ लग जैहिंद जैभारत चलते हैं तब कि विडियो को सेयर कर दीजेगा जैहिंद जैभारत बंदे मात्रम